आतंकी संगठनों से जुड़े पांच लोगों को दिल्ली पुलिस ने काबू किया है बताय जा रहा है कि पकड़े गए लोगों में दो पंजाब और तीन कश्मीर के रहने वाले हैं पकड़े गए पांचों लोग ISI के नारको टेलरिजम नेटवर्क से भी जुड़े हैं आतंकी संगठन टार्गेट किलिंग के लिए गैंग्स्टर का भी इस्तमाल कर रहे हैं दिली पुलिस ने आतंकी संगठनों से जुड़े पांच लोगों को काबू किया है इनके नाम शबी रहम, अयू पठान, रियाज राथर, गुर्जीत सिंग और सुकदीप सिंग हैं शकरपुर इलाके में इन्हें इंकाउंटर के बाद पकड़ लिया गया है गुर्जीत और सुकदीप गैंक्स्टर हैं और पंजाब के शोर्य चक्र विजेता एक्टिविस्ट बलविंदर की हत्या में शामिल थे बाकी तीनों हिस्बुल मुजाहिद दीन से जुड़े हैं ये सभी ISI के नर्को टेरिरिजम नेटवर्क से भी जुड़े हुए हैं इनके पास दीन पिस्टल, दो किलो हेरोईन और एक लाक रुपे कैश मिले हैं दिली पुलिस की स्पेशल सेल के DCP प्रमोध कुश्वाहा ने बताया कि आतंकी टार्गेट किलिंग के लिए गैंक्स्टर का इस्तमाल कर रहे हैं सामप्रदाइक माहौल बिगारने और आतंक के खिलाफ लडने वालों का होसला तोड़ने के लिए ऐसा किया जा रहा है पांचो जम्मू कश्मीर के नंबर वाली सफेद रंग की कार में सवार थे पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो इन्होंने फाइरिंग शुरू कर दी आपको बता दे कि आतंकियों ने 17 अक्टूबर को एक्टिविस्ट बलविंदर की हत्या कर दी थी बताते चले कि बलविंदर सिंग ने पंजाब में खालिस्तानी आतंकवाद के दोरान बहादूरी से आतंकियों का मुकाबला किया था इसके चलते उन्हें परिवार समेथ शोर्य चक्र से सम्मानित किया गया था पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वारी विए अन्टराइब